तो सबसे पहले औसत, average जो बोलते हैं, अगर गाड़ी है तो गाड़ी के लिए क्या बोलते हैं, माइलेज बोलते हैं। तो ये सब क्या है आप सब जानते हो कि औसत का मतलब होता है ना तो ज्यादा एकदम ना एकदम कम, मतलब बीच का, तो वो कहलाता है average या औसत। जैसे यूं समझो आपने जिसने भी बीए कर रखी हो, बीएससी कर रखी हो, ठीक है, तो बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, बीएससी मतलब बीसीए, कुछ भी कर रखा हो, आपको अगर पूछा जाए बताओ आपके बीए में कितने परसेंटेज है, तो बीए कितने साल के होते हैं, 3 ईयर, तो first year second year three year जो थर्ड ईयर है सबके अलग अलग परसेंटेज होंगे। अगर पूछा जाए बीए के परसेंटेज कितने हैं तो हम क्या बोलते हैं, कोई एक परसेंटेज बोलते हैं कि मेरे तो 70% बने, मतलब कोई एक परसेंट। अब बताओ ये 70% आया कहां से, तो 70% क्या है, एग्रीगेट, मतलब 70 कहां से आया है। तो हम क्या करते हैं कि फर्स्ट ईयर के जो नंबर होते हैं, सेकंड ईयर के जो नंबर होते हैं, थर्ड ईयर के जो नंबर होते हैं, इन तीनों को जोड़ते हैं और जोड़ने के बाद उसके अंदर किसका भाग लगाते हैं, 3 का, ताकि एक average बन जाए कि हमारा average क्या बना। तो average डेली लाइफ में आपके कहीं ना कहीं काम आता है, उसी average को हम अब पढ़ने वाले हैं कि औसत क्या है। ठीक है, चलो शुरू करते हैं सफर। और सबसे पहले अब सफर में क्या है तो ध्यान ना, औसत का मतलब पूरा बेसिक सिखाऊंगा मैं। एक क्लास में 40 बच्चों का औसत अगर 25 किलो है, ठीक है, एक लाइन और समझा रहा हूं फिर शुरू करता हूं। 40 बच्चों का औसत अगर 25 किलो है तो दोस्तों देखो, अगर मेरे साथ आप पढ़ रहे हो तो एक तो दिमाग से रट्टा मारना चीजें बंद कर देना, बिल्कुल ये कि मैं हाँ सोच रहा हूं 25, ऐसा नहीं। दिमाग में एक क्लास हो, 40 बच्चे बैठे हैं, उनका औसत वजन 25 किलो है, इसका मतलब है कि हर एक बच्चा 25 25 25 किलो का है। इसे कहते हैं औसत, कि हर एक बच्चा उसी का है। ठीक है, तो ये मान के चलना। अब मैं आता हूं सबसे पहले तो औसत में बेसिक चीजें लेकर, तो सबसे पहला है बेसिक 1 2 3 4 और 5। ठीक है, यहां से सफर शुरू करते हैं अब। तो 1 2 3 4 5 है, इसका औसत क्या होगा आप जल्दी से बताओ, इसका औसत क्या होगा। तो औसत के लिए एक फॉर्मूला होता है, राशियों का योग बटा राशियों का राशियों की संख्या, वो सबको आता है। ठीक है, जितने पहले से पढ़ते आ रहे लोग सबको आता है। लेकिन हम यहां से नई चीज सीखते हैं, वो क्या है कि कभी भी अगर संख्याओं के बीच में अंतर समान हो, कभी भी ये जो है संख्याएं अगर इनके बीच में अंतर समान हो तो एक लॉजिक और लगता है और वो लॉजिक आपको आना चाहिए। तो क्या है, पहले तो अपन फॉर्मूला यूज करते हैं फिर आंसर देखते हैं। तो पहले तो फॉर्मूला लगाओ, राशियों का योग 1 और 2 3, 3 और 3 6, 6 और 4 10, 10 5 15, मतलब राशियों का योग हुआ 15। ठीक है, तो राशियों का योग सम हो गया सबका। और ये नंबर कितने हैं, तो नंबर है 5, और 5 का भाग 15 में लगाओ कितना आया 3। इसका मतलब इन संख्याओं का औसत कितना है, 3 है। अब आते हैं कि अगर हम ऐसा नहीं करते तो उसकी जरूरत थी भी नहीं। तो अब आते हैं कि उसकी जरूरत नहीं थी तो कैसे, तो देखो इसके पास जैसे ये है कि इसके पास 2 रुपए, इसके पास 4 रुपए, इसके पास दो, उसके पास चार है, अगर वो एक रुपया इसको दे दे तो अगर ये एक रुपया इसको दे दे इसके भी तीन हो जाएंगे, उसके पास भी तीन ही रहेंगे। इसके पास एक रुपया, उसके पास पांच रुपया है, अगर दो रुपया वो निकाल के इसको दे दे तो दो रुपया अगर वो निकाल दे तो वहां तीन रहेंगे और दो इसके पास आ गए तो ये भी तीन हो जाएगा। इसका मतलब देखा जाए तो सब है तीन ही है, लेकिन नंबर क्या बिखरे बिखरे हैं। इसलिए यहां पर एक पॉइंट आता है और वो पॉइंट है कि अगर संख्याओं के बीच कभी भी डिफरेंस, अंतर समान हो, तो अंतर समान होने पर हमेशा बीच की संख्या औसत होती है। हमेशा बीच की संख्या। अभी कितनी संख्या है? एक दो तीन चार पांच, पांच संख्या है। पांच संख्याओं में क्या करो, दो संख्या आगे वाली छोड़ दो, दो संख्या पीछे वाली छोड़ दो, और जो बीच वाली संख्या है वो आपकी average औसत होती है। ना तो कुछ जोड़ना है, ना कुछ घटाना है, ना भाग लगाना है, कहीं कुछ नहीं करना है, बस ये पैटर्न आपको आना चाहिए। क्लियर? अगर माना कि ये तो है एक दो तीन चार पांच संख्या, मान लो अगर ये संख्या मैं ऐसे लिखता कि दो चार छह आठ, कि सर अब बताओ कि इसका औसत क्या होगा। तो दोस्तों देखो, सबसे पहली चीज पॉइंट क्या है, क्या अंतर समान है क्या? तो यहां से देखो दो से चार दो का अंतर है, चार से छह दो का अंतर है, छह से आठ दो का अंतर है। क्या अंतर समान हुआ? बिल्कुल अंतर समान हुआ। अगर अंतर समान हो तो हमेशा बीच वाली संख्या औसत होती है। तो अब बीच वाली संख्या यहां कहां है, तो संख्या कितनी हुई चार। क्या करो, दो संख्या आगे दो संख्या पीछे छोड़ दो, ठीक है। अंतर समान होने पर दो संख्या आगे और दो संख्या पीछे छोड़ दो, ऐसे ये कर दिया। अब बीच की संख्या कहां पर है, तो बीच की संख्या डायरेक्ट नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहां बीच में ले लो कि भाई इन दोनों के बीच का नंबर, तो इन दोनों के बीच का नंबर क्या हुआ, तो चार और छह, तो चार और छह के बीच का नंबर क्या आया पांच। इसका मतलब इस संख्याओं का औसत कितना निकल के आएगा पांच। अब आप भले इसको जोड़ के करो, जैसा करना चाहो वैसे करो, आंसर कितना आएगा पांच आएगा। तो देख लो भले यहां पे दो और चार छह, छह छह बारह, बारह आठ आठ बीस, बीस है और राशि संख्या कितनी है चार, तो बीस में चार का भाग लगाओ कितना आया पांच। तो ये होता है अगर अंतर समान हो तो बीच की संख्या क्या होती है औसत। अब इसी को मैं और तरीके से बताता हूं, और देखो, ठीक है, और जो जुड़े हुए कंटिन्यू आप इस क्लास में बने रहना, आपका औसत का कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा मैं, ध्यान ना। चलो और देखो, एक दो तीन चार पांच, अभी आपको मैंने बोला कि बीच वाली संख्या औसत होती है, एक ये, दूसरा एक और, कभी भी अगर अंतर समान हो तो जो average है वो average का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, पहला नंबर फर्स्ट, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या डिवाइड बाय टू। ये फॉर्मूला और जानना, अगर अंतर समान हो तो ये फॉर्मूला भी काम करेगा। मतलब ये कि अगर तीन चार पांच संख्या है तो, तो आप बीच की संख्या चलो डायरेक्ट निकाल दोगे कि बीच की संख्या तीन है, लेकिन अगर संख्या पचास हो गई, सौ हो गई, पांच सौ हो गई, उस समय अगर औसत निकालना है तो क्या करोगे, तो ये फॉर्मूला आपका बेस्ट काम करेगा। क्या करना है इसमें, पहली संख्या कौन सी है एक, अंतिम संख्या कौन सी है? पांच, डिवाइड बाय टू, तो ये हो गया कितना? छह बटा दो, और छह बटा दो का मतलब कितना हो गया? तीन। इसका मतलब है कि इसका औसत कितना है? तीन है। क्लियर? दूसरा और दोस्तों देखो, चीजें मैं सारी बता रहा हूं, आप तो बस बेसिक समझते चलना। average जो होता है ना, average से अगर average निकालने के लिए आप चाहो तो सेंटर पॉइंट से एक कदम इधर चलो और एक कदम इधर चलो, इन दोनों को जोड़ के आधा करो तो भी औसत ही आएगा। औसत से एक कदम पीछे एक कदम आगे जाओ, इनको जोड़ के आधा करो तो भी औसत ही आएगा। तो दो और चार कितना हुआ? छह, छह का आधा कितना हुआ? तीन। अगर यहां से दो कदम इधर चलते हैं तो यहां से दो कदम फिर इधर भी चलो और इनको जोड़ के देखो तो भी औसत ही आएगा, क्योंकि वो तो पहली और अंतिम है ही है। क्लियर? तो इसका मतलब औसत होता है बीच का नंबर। पहला पॉइंट ये आपको क्लियर कराया है कि औसत होता है क्या है। दूसरा, इसी सवाल को रिवर्स करता हूं तो देखो रिवर्स क्या है। अगर मुझे सवाल में पहले से पता है कि औसत है तो कुछ संख्या है पांच, ये मैं लिख देता हूं, ये है पांच संख्याएं, ये पांच संख्या है और इनका औसत है तीन। तो औसत मुझे पहले से पता है कि इनका औसत तीन है। तो अब वो पूछे कि बताओ पहली संख्या और अंतिम संख्या का योग क्या होगा। समझना दोस्तों, पहले से कह रहा हूं, पांच संख्या है, रेगुलर है, रेगुलर मतलब क्रमागत है, रेगुलर है। रेगुलर कोई पांच संख्या है, उनका average पहले से तीन है, तो पहली संख्या और अंतिम संख्या का योग क्या होगा वो सब यहां लिखा हुआ है। कैसे? देखो यहां पर अभी जो फॉर्मूला है ना, उस फॉर्मूले की बात ही करता हूं ताकि नया कुछ नहीं सिखाऊंगा, आपको पल्ले नहीं पड़े ऐसा कुछ। ये औसत लिखा हुआ है, नीचे जो दो है इसको मैं क्रॉस में भेज दूं तो दो अगर इससे गुणा हो जाए तो क्या हो जाएगा, दो इंटू औसत, ठीक है। और इधर क्या बचेगा, तो इधर बचेगा पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कभी पहली संख्या और अंतिम संख्या का योग निकालना हो तो याद रखना दोस्तों, वो हमेशा औसत का डबल होता है। पहली संख्या और अंतिम संख्या का योग हमेशा औसत का डबल होता है। It means ये हुआ कि अगर मैं कहूं कि पांच क्रमागत कोई संख्या है, उनका औसत तीन है, तो बताओ पहली और अंतिम का योग क्या होगा। कहीं कुछ पेन उठाने की जरूरत नहीं है, औसत तीन, तीन का डबल छह, मतलब आंसर हो गया छह। क्लियर सबको?